Uttar Pradesh में एक अजीबोगरीब फरमान आया। फरमान ये कि चूंकि Kanwar Yatra निकल रहा है तो ऐसे में ये बात कही गई कि कांवड़ियों को कोई परेशानी ना हो, इस वजह से दुकानदार अपने दुकान के सामने अपना नेम प्लेट लगाएँगे। उसमें बताएँगे कि मैं राम हूं, मैं रहीम हूं, मैं करीम हूं, मैं सलीम हूं, या मैं जो भी हूं वो आपके सामने हम पेश कर रहे हैं। अब आपकी मर्जी है, आप हमारे पास आए या ना आए। इस फैसले के बाद सीधे तौर पर असदुद्दीन ओवैसी हो या देश के कई बड़े नेता हों या कहा जा सकता है इस देश के शुभ शुभ चिंतक हों या फिर इस देश के कई सारे पॉलिटिकल एनालिस्ट हों, कई सारे नेतागण हों, उन्होंने इस पूरे फैसले का विरोध किया और ये कहा कि ये तो अजीबोगरीब मामला है कि देश में अब दुकानों को नाम के तौर पर बांटा जा रहा है। क्या कांवड़ियों को ये बताया जा रहा है कि आपको मुसलमानों के यहाँ से ये सामान नहीं खरीदना है, आप आसानी से बायकॉट कर सकते हैं। ये एक बड़ा सवाल खड़ा हुआ। लेकिन इस बीच एक और बड़ी खबर सामने आई। वो खबर इस तरह से है कि इस फैसले के बाद सीधे तौर पर यह भी बात सामने आई कि यह मामला अब सिर्फ Muzaffarnagar का नहीं रहा, बल्कि Uttar Pradesh में इस तरह के कानून की बातें की गई कि सब अपने अपने दुकान के सामने में जो है अपना नाम लिख देंगे। अब इससे परेशानी एक ये भी हुई कि अगर मान लेते हैं कि सलीम का दुकान है और सलीम के दुकान में काम करने वाला जो है वो पंकज है, अमित है, सुमित है, रंजीत है, तो मसला यह है कि सलीम का दुकान है, नाम तो सलीम का लिखा रहेगा, लेकिन ये जो आठ नौ स्टाफ अगर वो नॉन मुस्लिम है और सिर्फ मुसलमान होने की वजह से अगर वहां पर खाना नहीं खाएगा कोई इंसान, तो क्या उन आठ लोगों का नुकसान नहीं होगा? यह भी एक बड़ा सवाल था और ये सवाल लोग कर रहे हैं। लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि कांवड़ियों ने एक ढाबे में जाकर के जम करके तोड़-फोड़ कर दिया, अच्छा बवाल काटा है। बवाल काटने की वजह यह है कि खबर यह सामने आ रही है कि वहां पर खाने में लहसुन प्याज का इस्तेमाल किया गया था और इस बात से कांवड़िए इतने Kanwar Yatra में निकले हुए जो का, कांवड़िए हैं वो काफी भड़क गए और ऐसा भड़के कि उन्होंने जम करके उस ढाबे में तोड़फोड़ शुरू कर दी। और आपको बताया कि क्या कांच हो क्या कुर्सियां, सबको तोड़ तोड़ करके जो है वो बुरा हाल कर दिया। ये ताऊ हुक्के आकर के हुक, ताऊ हुक्के वाला है ना, ये आप देख सकते हैं और हरियाणवी टूरिस्ट ढाबा है ये, और आप देख सकते हैं और आप देख के अंदाजा लगा सकते हैं कि ये किन का दुकान है और कैसा दुकान है। शुद्ध वैष्णव खाना भी लिखा हुआ है नीचे और ये बड़ी घटना सामने आई। अब सवाल ये उठता है कि क्या नाम के लिख देने से भी मसले का हल हो रहा है? बिल्कुल नहीं। ऐसे ही एक यात्री से एक पत्रकार ने बातचीत की Kanwar Yatra में निकले हुए एक नौजवान से कि क्या आप मुसलमान की दुकान से खाना खाएँगे? उन्होंने कहा क्यों नहीं खाएँगे, क्या परेशानी है हमारा उनसे, क्या जो है वो हमें क्या गिला शिकवा, हमें खाने से मतलब खाना हमें मिलना चाहिए। लेकिन देश में बंटवारा किस तरह से लोगों के द्वारा किया जा रहा है, आप इसका अंदाजा लगा सकते हो। और लोग अब ये भी कहने लगे हैं कि जो कुछ हो रहा है ये सिर्फ धर्म के आधार पर लोगों का बंटवारा नहीं हो रहा है, बल्कि जात के नाम पर भी बंटवारा होने वाला है और इसकी शुरुआत हो गई है, ये बातें कही जा रही है। देखिए मामला क्या हुआ, Muzaffarnagar में खाने में लहसुन प्याज पर कांवड़ियों ने जो है वो काटा बवाल, गुस्साए कांवड़ियों ने जमकर किया ढाबे में हंगामा। कांवड़ियों ने ढाबे में जम करके तोड़फोड़ भी कर दी। नेशनल हाईवे अंठावन पर ताऊ हुक्के वाले ढाबे हैं, ढाबा कर्मियों पर सब्जी में लहसुन प्याज के तड़के लगाने का आरोप है। हंगामा होते देख मौके से आरोपी ढाबा कर्मचारी जो है वो फरार हो गया है। पुलिस ने बमुश्किल समझा बुझाकर कांवड़ियों को जो है शांत कर दिया है। हरिद्वार से कांवड़ लेकर गाजियाबाद जा रहे थे कांवड़िए। छपार थाना इलाके के बीजोपुर चौराहे का मामला है। लेकिन सवाल यह है कि आखिरकार ये सब कुछ हुआ है, क्या आपको लगता है कि यहाँ पर नाम प्लेट का भी कोई काम हो रहा है? आप तमाम लोग अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा।